नमस्कार दोस्तों आपका बहुत-बहुत स्वावित है मेरे यूटूब चैनल पंटित मनोश रमा में आप सभी का दिल से भी नंदन है मेरे चैनल में भाई भाई भैनों आज हमारी वीडियो का मैं नमक सकता यह उन भाई भैनों के लिए हैं जिनकी लव लाइफ में पार्टनर उनसे रूटली बात करता है चिर्चरापन रखता है जा किसी के बहकावे में है उन भाई भैनों के लिए यह उपाय में आपको बताऊंगा याद रखें कि अगर आप अपने पार्टनर से मैरेज करवाना चाहते हैं जा उनका साथ जिंदगी भर देना चाहते है तब ही उपाय करें अगर आप उनको नुपसान पहुंचाने के मकसद से करेंगे जाएक तरफ़ा प्यार है आपका तब ही उपाय कभी भी सिद्धन नहीं होंगे आपको क्या करना है कि अमावस के दिन आपने सिर्फ से सिंपल सरल काम आपको मैं बताता हूँ दो पान के पत अब पत्य ले एक पत्य पे आपने अपना Canadian लिखना है और एक पर आपने उस इंसान का उस जातर का नाम लखना जिससे आप कर्ते हैं उस जाते के नाम लिखने के बाद में नीची आपने एक मंतर लिखना है वो मंतर आपको मैं आप मुझे कॉल कर लिजेगा मैं आपको बता दूँगा सिद्गर की उस मंतर को रखके आपने उस पत्ते पे आप लिख लीजिए काले कोईले से लिख लीजिए जा संधूर से लिख लीजिए लिखने के बाद में जहां पे आपने अपने पार्टनर का नाम लिखा है और नीचे उसके मंतर लिखा है उस पान के पत्ते को आप फोर्ड करके मौली से मौली मतवल लाल रंका धागा जा मौली दुकान से आपको क्रैने की दुकान से जा कॉस्मेटिक की दुकान से मिल जाएगी ठीक है उससे आप उसको अच्छी तरह से कवर कर देजे पूरी तरह से कवर करके आप उसको किसी हरे दर्खत ट्री जैसे हरा ट्री कोई भी हो ग्रीन ट्री हो हरे दर्खत की टाहने के साथ में बांध दीजी बांधने के बाद में आप उसको पीछे मुड़के ना देखी और अगर आप बांध नहीं सकते तो उस हरे पेड़ की जड़ाओं में चोटा सा खड़ा कोदिके वहां पे उसको दफना के उपर पानी उपर सासी मिट्टी डाल दीजी इसको कवर मतल ऐसा दिखना चाहिए किसी नहीं कुछ ऐसे यहां पर कुछ किया यह उसके बाद में आप उसको पीछे मुड़के ना देखी और जो दूसरा पान का पत्ता है उसको आप अपने घर में जिसमें आपने अतना नाम लिखा है उसको आप अपने घर में कोई ऐसी जगहां पर रख दीजिए जहां पर कोई देखे ना मावस तक आप यह क्रिया को इस पान के पत्ते को वहां पर रखे उसको छेडे ना, कोई जूटे, कोई बुरे हाथ ना लेगे, उसको एकदम से ऐसी जगा रख देना है कि जहां पर कोई देखे ना, आपको मैं बादा करता हूँ, एक अफ़ते के अंदर अंदर या आपको आपके प्यार के अंदर काफी परभाव, काफी अच्छा उनके बोल कि जोत आपके झापके अंदर काफ़ को बसे कष़ने हुआ शोड़ रसा है